जवान की शानदार कामयाबी के दरमियान फिल्म के डायरेक्टर एटली ने वाज़ेह तौर पर यह बोल दिया है कि इस फिल्म का दूसरा हिस्सा भी आएगा। एक इंटरव्यू में उन्होंने बोला कि Jawan 2 का दूसरा हिस्सा वो लाजमी लाएंगे, चाहे उसमें जितना भी वक्त लगे। और उन्होंने ये भी बोला कि Jawan 2 में shahrukh khan ही होंगे, लेकिन ताहम अभी तक उन्होंने कोई उसका टाइम फ्रेम नहीं दिया, कोई इसकी तारीख नहीं दी। एटली एक डायरेक्टर के तौर पर साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं। उन्होंने राजा रानी और बहुत सी ऐसी blockbuster movie south Indian film industry को दी है। जवान के साथ उन्होंने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू किया है, जिन्होंने ऑडियंस को काफी ज्यादा अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया। पिंकविला के एक इंटरव्यू में एटली ने जवान के सीक्वल के बारे में बात की। जब उनसे पूछा गया कि shahrukh khan के साथ Jawan 2 के आने के क्या चांसेस हैं, तो उन्होंने बोला कि मेरी हर फिल्म की एक ओपन एंडिंग होती है, जैसे नौजवानों का जहन। मैंने पहले इस फिल्म के सीक्वल के बारे में नहीं सोचा था, लेकिन अब ये मेरे जहन में है। जब भी ये ख्याल आएगा तो मैं इसका दूसरा हिस्सा जरूर बनाऊंगा। अभी मैं इसकी कोई डेट नहीं दे सकता, ये जल्दी आए या बाद में, ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन हाँ, Jawan 2 का सीक्वल जरूर आएगा। अगर हम जवान की कमाई के बारे में बात करते हैं तो जवान ने कमाई के लिहाज से काफी ज्यादा रिकॉर्ड कायम कर दिए हैं। shahrukh khan इस फिल्म में लीड रोल में थे। जवान ने सिर्फ 10 दिन में दुनिया भर से 700 करोड़ का हदफ पार कर लिया। 10 दिन में इस फिल्म की टोटल कमाई जो थी वो 735 करोड़ हो चुकी है। अगर हम डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस की बात करते हैं तो जवान ने 7 सितंबर को रिलीज होने के बाद सिर्फ 10 दिन के अंदर 440 करोड़ रुपए जमा किए। अब हम आ जाते हैं ranbir kapoor की नई आने वाली फिल्म Animal पे। इंडिपेंडेंस डे 2023 को थिएटर्स में आने वाली Animal, गदर 2 और OMG 2 के दरमियान टकराव को रद्द कर दिया गया था और ये बेहतर भी हुआ। बॉलीवुड फिल्म्स बड़े बॉक्स ऑफिस नंबर्स के साथ वापस आ रही हैं और अब मामला है Animal का। Animal मूवी की हर अपडेट ने उसके इजहार होने के बाद ही बहुत ज्यादा बेचैनी फैला दी है। ranbir kapoor की लीक हुई तस्वीरें, पोस्टर्स और सीन्स उनकी संजू 2018 में बेहतरीन परफॉर्मेंस की हमें याद दिला रही। Animal का टीजर बहुत जल्द रिलीज कर दिया जाएगा। Animal एक ऐसे फिजिक्स टीचर की कहानी है जो एक मुश्किल वक्त के बाद हिंसक हो जाता है। इस फिल्म के डायरेक्टर संदीप रेड्डी Kabir Singh और अर्जुन रेड्डी जैसी फिल्मों से मशहूर है। वो अपनी फिल्म के लीड कैरेक्टर को हिंसक इंसान के तौर पर दिखाने में माहिर है। Animal ने अपने टाइटल और मानसिक थ्रिलर होने की वजह से ऑडियंस में काफी ज्यादा उम्मीद पैदा कर दी। Animal का प्री टीजर 11 जून 2023 को रिलीज हो गया था, जिसमें ranbir kapoor एक एक्स पकड़कर एक गैंग के खिलाफ लड़ाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं। फैन पेजेस से लीक हुई वीडियोज ने पहले ही बहुत ज्यादा शोर मचा दिया। Animal का फाइनल टीजर 28 सितंबर को रिलीज होने वाला है। ranbir kapoor की Animal फिल्म की शूटिंग 22 अप्रैल को मनाली और हिमाचल प्रदेश में शुरू हुई। एक इंटरव्यू में भूषण कुमार ने बताया कि इस मूवी में ranbir kapoor को हिंसक किरदार में दिखाया जाएगा। Animal को फिर से डिले कर दिया गया। पहले इसकी रिलीज डेट 11 अगस्त 2023 थी और ये 5 जुबानों में रिलीज होना थी। अब इसकी रिलीज डेट को चेंज करके 1 दिसंबर 2023 कर दी गई है। उसी दिन सैम बहादुर के भी रिलीज होने का प्रोग्राम है, इसलिए विकी कौशल की फिल्म को शायद किसी और तारीख पर रिलीज किया जाएगा। पहले इश्कज़ादे से फेम हासिल करने वाली परिणीति चोपड़ा को इसमें कास्ट करने का फैसला किया गया था, लेकिन बाद में उन्होंने इम्तियाज अली के प्रोजेक्ट चमकीली में काम करने का फैसला किया। उसके बाद Animal की टीम ने साउथ इंडियन एक्ट्रेस रश्मिका को इसमें कास्ट किया। रश्मिका पहले भी हिंदी मूवीज में काम कर चुकी हैं, जैसे गुड बाय और मिशन मजनू। बात सिर्फ रश्मिका और रणबीर तक नहीं रुकती, इसमें अनिल कपूर और बॉबी देओल को भी बहुत अहम किरदार दिया गया। तो बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, कास्ट बहुत ही दमदार है और इस फिल्म के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वंगा बहुत ही ज्यादा मशहूर है। तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो में बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी। तो ऐसी मजेदार वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक कर दें और अपनी कम्युनिटी में शेयर कर दें। तो फिर मिलते हैं ना नेक्स्ट एपिसोड में। Good bye.